तो भाई वो आ चुका है हम सभी लोगों के सामने एक और बड़ा मुकाबला देखो यह सो मुकाबला है इंडिया और साथ में पाकिस्तान के वीज यह मुकाबला खेला जाएगा यानि मेगा ग्रैनली के पॉइंट और व्यू से देखा जाए ना तो यह मुकाबला को हम सभी क्याना की जैकपोर्ट मुकाबला बनाने वाले यानि जैकपोर्ट मैच होने वाला क्योंकि गाईज ODI World Cup 2023 का यह मुकाबला हो जाएगा इंडिया वर्स पाकिस्तान के वीज तो किलियरली इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि भाई कौन-कौन सा पिलियर्स इन्पोर्ट करना सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने बलाओं क्योंकि यह मुकाबला क्ला खेगा नारेंद्र मोदी स्टेडियम एहमदाबाद में इस मुकाबला को खेला जाएगा यदि इस वहनु के मैं अभी आपको आगे बताऊंगा तो इस वहनु पर क्याने की हाइज स्कोर इन्पोटेंट रहेगा इंडिया के गेंसे या पाकिस्तान के गेंसे साथ में और आपको यहां पर से बैटर्स में बात कर ले तो क्या आज इस मैंच में रोही सर्मा आपको 100 प्लस रंड बनाते हुए नज़राएंगे या बाबाराजम आपको 100 प्लस रंड बनाते हुए नज देख लेना वीडियो को पूरा देख लेता हो नो तो भाई ग्रैंड लीग का टीम आप बैतरीं से बैतरीं टीम बना सकते हो मैं आप से खुद कर सकता हूं क्योंकि वीडियो में आपको किलियर दी पता लग साएगा कि किस लाड़ी को अपने टीम में लेना किसे अपने टीम स से बनाना सारा कुछ आपको बताने बला हूँ कि यह जो मुकाबला मैंने आपको क्लियर नी बता दिया हूँ कि जैक पर्ट मुकाबला होने बला अब देखो यह जो ODI World Cup 2023 का मैस नमर 12 हो जाएगा 14 12 अक्टूबर को दो फार दो बज़े से खिला जाएगा मुकाबला हूँ नारेंद्र मोडी इस्टेरियम एमदाबाद में यह मुकाबला को खिला जाएगा और उससे पहले भाई अभी तक कि आपने हमारे टेली ग्राम चैनल को नहीं जवाइन कियो तो टेली ग्राम चैनल को जवाइन कर देना है देखो टेली ग्राम चैनल पर जो मैं टीम लगाता हूँ जिस टीम से मैं विन करता हूँ सिम वे टीम टेली ग्राम चैनल पर देता हूँ जवाइन करने का तरीका क्या ह ञांसे बाई टैली ग्राम चैनल को जुइ कर सकते हूं क्यूंकि टैलि ग्राम चैनल पर टॉस ठोने के भाद फाइडन पीज रिकोर्ट फाइडल टीम फाइनल पिलिएग लेट वन टीम यानि मैस रिलेटर जो भी अपडेट होता ना, टाइम टू टाइम में अपने टेली ग्राम चानल पर देता हूँ, तो फटा फट से टेली ग्राम चानल को भी जबाइन कर देना, साथ में आपका ओपिनियन क्या इस मैस को कौन सा टीम जीतने वाला है, आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और भाई इस कॉमेंट में आपको क्या करना, आपको यही कॉमेंट करना कि आज का मैस तो इंडिया ही जितेगा, क्योंकि हम सभी लोगा टारिगेट किया कि इस मैस को किलियर दी बड़े असानी तरीका से, टीम इंडिया जो वह बीन करेगा, तो कॉमेंट बॉक्स में क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन जरूर देना, साथ में टेली ग्राम चैनल को जोईन कर देना, फाइनल टीम और साथ में फाइनल अपडेट के लिए, अब आजाते है, नारेंदर मोदी, एहमदाबाद की इस्टेरियम, यदि यहाँ पर से आजाओ, वैनू के कोडिंग आजाओ न, तो गाइस वैनू का टुटल ODI का सो मुकाबला खिला गया, 27 मुकाबला खिला गया, बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने 14 मैच को बिन किया, यदि यहाँ पर से एवरेंज फर्स्ट है, यहाँ पर से जो टीम बैटिंग करेगा, फर्स्ट बैटिंग एवरेंज के ओड़ आजाओ, तो फर्स्ट बैटिंग यहाँ पर से देख लेते, 2749 का इस वैनू पर है, तो किलियरली इस वैनू पर आभी आप मेरे सामने देख सेकते हो, कि इस वैनू पर 200 के अंदर जो रन बनान वो च्छे बार बना है, 200 और 249 के बीच में 7 बार बना है, 250 और 299 के बीच में 10 बार बना, 300 के उपर तो वैनू पर 4 बार बना है, अब किलियर दी देख लोग कि इस वेनों पर कभी आपको हाई स्कोरिंग के अगेंस आते हो 300 के उपर तो 4 बार बना है ODI में कियाने कि 200 के बीच में देखते रन तो 6 बार बन गया 200 और 249 के बीच में इस वेनों पर 7 बार बना है अब देखेंगे ये दोनों टीम के वीस नग क्याने कि 280-290 रन तो आपको बड़े असानी तरीका से देखने को मिलेगा अब 280-290 रन में क्याने कि दोनों टीम केडिम मुकाबला होता वाई काफी जड़ा टकर का मुकाबला होता हôm सब लोग को पता है आगे आपको clear दी एक-एक players के बारे में बता दूँगा कि किसे अपने team में लेकर के चलना है किसे अपने team में team से drop करना है कौन-कौन सा बॉलर्स इस venue पर हरामेशा performance करके जाता है clear दी आगे आपको पता लगस आएगा अब देखो total इस venue पर आजाओ ना आपको इस venue पर बिकेर निकालते हुए नज़र आएगे आगे बढ़ते है अब गाइस यहां पर से दोनों team की बीच हेट वेर जाले तो दोनों team की बीच हेट वेर में किया ना कि 134 मुकाबला खिला गया है जिसमें इंडिया ने 56 match को विन किया पाकिस्तान ने 73 match को विन किया पिछले 5 match में आजाई तो पिछले 5 match में टीम इंडिया का ने 1 match को लॉष्ट किया 4 match यहां पर से ODI में विन करते हुए आ रहा है पाकिस्तान का देख लिए तो पाकिस्तान ODI World Cup का 2 match करा और दोनों match किया ना कि वाई विन क्या उससे उधर जाते हुँ ना तो 3 match यहां पर से लॉष्ट करते हुए आ रहा है अब हम लोग यहां पर से जान लेते टीम इंडिया का प्लेंग 11 टीम इस match के लिए किस प्रकार से रहने बाला है तो गैस देख़ों है यहां पर से रोई सर्मा इसान किसान अब देखो इसान किसान की जगए पर 95% आपको सुमन गिल किलियर दिये कि खेलते हुए नसरा आएंगे सुमन गिल आ जाते है तो वह इसान किसान को इस match में मोगा उतना नहीं मिलेगा बिराट कोली स्रेसाइजर केल लाउल हार्दिक पांडिया इसमें किलियर दिये आपको बता देता हूँ तो देखो सबसे पहले रोई सर्मा तो रोई सर्मा का डीसेन फ़र्म जवरदास का इनके बारे में आगे आपको बताऊंगा बिराट कोली हरा में सा पर्फिमेंस करता है सरेसाइजर इस match के लिए इनपोड़ेंट पीक होने बाला अब चलो यह 11 खिलारी में से एक एक पिलियर्स के बारे में जान लेते कि टीम इंडिया के गैंस से कौन कौन सा खिलारी इनपोड़ेंट होने बाला किसे अपने टीम मे प्रफिमेंस करते हुए नजलाड़ें वही बैन उपर आ जाते तो बैन उपर 71 रन बनाएं हेट विड में 56 फिरेंपर से 140, 111 और साथ में 52 में पाकिस्तान के गैंस बैटिंग करना पसंद करते हैं कापी जदा एडवांटिज रहेगा यदि टीम इलिया फॉस्ट डान के जा सकते हुए यदि टीम इंडिया फॉस्ट डान बैटिंग करता तो आपके लिए रोई सर्मा इंपोडेंट रहेगा क्योंकि रिसन फर्म जबरदास्त का पिर यहां पर से इसान किसान का देख लिए तो इसान किसान के एक औरिंग आ जाते हैं तो रिसन फर्म कुछ खा दस का एकसा चार चौहतर एकसा एकीस फिर यहां पर से उनीस रन देखते हैं बैनो पर एक भी मैस नहीं कि रहे हेट वेर में अंठावा नन और साथ में दस रन अब देखो सुमन गिल को ग्रैनली के वीव में यानि मेगा ग्रैनली की टीम के पॉइंट आउव वीव से सकते हैं मैं कि देखो हेट वेर में पीछले मैस में क्या नहीं कि अंठावा नन बनाएं फिर एक मैस में दस रन देखने हैं मिला ओडी याई वल्लकप का इनका ये पाला मुकाब्ला होगा सुमन गिल के लिए तो एडवांटेस लेगा इस मैस में परफुमेंस करते हुए आ एक सच शेत्तर अन बनाएं बट गया है हेट वेर में तो वाई ये तो वैटिंग करना के लिए पाकिस्तान के पसंद करते हैं एक सबाइस चार्च सथात्तर पांच एक यासी अब देखा जाए न तो वाई 50 प्लस रन पर एक मैस में में बनाते हुए ने जड़ा रिसेन अबारे में देख लेते हैं तो रिसेन पॉन्ट पीसी डिरो ऑरतालीस एक सपांस फिर यांञा पर से तीन ड़न हेट वेड वेंच में 14 बनाएं बैन्व पर एक मैच के लिए चलिगर के असी रन बनाते हुए नजर आ रहे हैं फिर यहां पर से केलराओल का देख लें केलराओल पकिस्तान के एंगे से बैटिंग करना पसंद करते हैं देखो हेट वन में दो मैच के लिएक से ग्यारा रन और सात में संतावनन तो किलियर दी यह जो वले वाज़ान है जब भी यहां पर से इनको बैटिंग का मौका मिलता तो भाई यह अपने बैटिंग से मलब डेर सारा रन बना करके जाते हैं रिसन पॉन भी जबरदस्त का संतानवे फिर यहां पर से बावन पचासिव बैन उपर एक का मौका मिलता भाई अपने बल्ले से क्याने की रन बना के लिखे जाते हैं अब देखके मैं आपको किलियर दी बता दू न तो इनको पांच में डाउन पर बैटिंग तो किलियर दी कि इस मैस में इनको बैटिंग का मौका मिलेगा क्योंकि बैन उपर मैंने किलियर दी बता यहां पर से ओंट होकर के पबिलियन जाता तो चांसेज बनेगा केल राहूल का और चांसेज बनेगा तो आपका क्याने की Grand League का टीम जो करेट करोगे सबसे अलग और सबसे यूनिक टीम आपका करेट होगा मोश्ट पिक रहेगा केल लाल को टीम में लेकर के करतें नहीं हैं देखाक हुसा हाग स्सक्जा करने नन elders दो ओर अबर यह बॉल्ली लिए इस मैचक और जलों क करेंग तो आपको दो पुनालते हुए नज़राइंगे आठ आफर यह बॉल्लिंग करेंगे इसे वह इस मैच के लिए क्योंकि पाकिस्तान के इनको विकेट मिलता के लिए रदी दो विकेट निकालेंगे वसे यहां पर से देखा जाए तो साथ से च्छे आपर बोलेंग करते हैं लेकिन आठ अब आपर की चांसे बनेगा अब देखो यहां पर से रवेंदर जटे जा रिसन फॉर्में द विकेट 31 एक विकेट तो यहां पर से रवेंदर जटेजा का देखने तो रवेंदर जटेजाओ फ्म्हों म कुछ फा नहीं करें आगे बढदे माद कर लें। सारदूल ठाकुर का सारदूल ठाकुर के गए साधर देखो तो सारदूल ठाकुर के एकवाइडिंग आते हैं लेकिन सारदूल ठाकुर की जगवा पर हो सकता ना तो यहां पर से मौमा समी को मौका मिलने के कापी ज्यादा चांसेश रहेगा इस मैच में सारदूल ठाकुर बै भी पिक करके जा सकते हैं क्योंकि वह बंदा हर हमेशा पकिस्तान के सामने कम से कम के लिए लिए तीन विकेर निकाल करके देंगे तो आप अपने टीम से बिल्कुल भी ड्रॉब मत करना यदि मुहमद समी खेलता तो अपने टीम में लेकर के चलना वैसे सारदों ठाकुर के ब हमेशा थाल है अब बैन उपर भी देखलो जीरो भी एक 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 विकेर एक एक विकेर तो इनको किलियर दे मैं बात कर लेते हैं करते हैं निकालता है यह बंदा हरता है आपर यहां पर से एक पास और पागएट पकिस्तान कापी ज़्यादा टर्न करता है और देखो टर्न करता है तो कापी ज़्यादा है यहां पर से बता देता हूँ कि पाकिस्तान होने की चांसे इनके सामने ज़्यादा रहेगा तो मैं आपको बता देता हूँ हरे मैं सा पॉर्पिमेंस करते हुए नसराते एडवांटेज रहेग में एक विकेट, जिरो विकेट, दो विकेट, हेट वेर में भी देखते हैं तो काफी अचा-खासा विकेट निकालते हुए नजर आ रहे हैं अब हम सभी लोग जान लेते हैं यहां पर से पाकिस्तान का प्लेंग रेवन टीम किस प्रकार रहने बाला सबसे पहले आपको यहां पर से अब्दुल्ला यहां पर से क्या की साफिक आ जाते हैं इमामुलग, वाबाराजम, मुहमद रिजबान, फिर यहां पर से साकिल हो गए इस प्रकार से पाकिस्तान का प्लेंग लेवन टीम रहने बाला है अब यह पाकिस्तान के गएंस से ग्यारा खिलारी में कौन-कौन सा इनको टैंट पने बाला वससे देखा जाए तो मुहमद रिजबान को बहुत सारा लोग अपने टीम में पिक करके जा रहे लेकिन मैं आपको बोलूँगा आगे कि मुहमद रिजबान को अपने टीम से ड्रॉप कर देना क्यूं ड्रॉप करना यह मैं आगे बताने बाला हूँ बावर आजम का भी देखते हैं बैट यहां पर से क्यान है कि इस खिलाडिक एकोडिंग आजाओ यहां पर से अब्दुल्ला साफिक के अगेंस आजाओ तो बहुत सारा पिछले मैंच में संचूरी बनाए तो इनका स्लेक्शन परसेंटेज हाई हो गया लेकिन देख लेते ह सबसे फिले एक एक प्रियर वाइज अनालेसिस करते हैं अब आपको किलियर दी पता लग जाएगा किसे अपने टीम में लेकर के चलना किसे नहीं लेकर के चलना सबसे फिले आपर से अब्दुल्ला साफिक के अगेंस आजाओ रिसन फर्म एक सब तेरह बारह चौदा बाव येट वेल में देख लो 9, 7, 10 फिर आपर से दो रिसन पॉर्ण में 12, 15, 16 फिर एक उनीस रिसन पॉर्ण में कुछ खास नहीं बावराजम की बात कर ले बावराजम 10, 5, 90, 80, 10 फिर आपर से येट वेल में 10, 48, 9, 47 तो किलियर दीए कि आप अपने टीम में बावराजम को लेक करके चलना है एडवांटेस कब रहेगा कब आप अपने टीम के लिए कैप्टन मुना करके जा सकते हो कब यदि पाकिस्तान टीम फर्स्ट डाउन बैटिंग करता तो सिर्फ मैं अपने टीम में लेकर कि जाऊंगा क्लियर दी आपको बता देंगे लेकिन इंडिया के सामने दे मुम्मद रिजवान की बारी देख लो भाई यहां पर से मुम्मद रिजवान के गयन साजाई एक से एक तीस अरसट एक सतीन च्यासी दो मतलब पीछले यहां पर से ओडिया फॉर्णमेट में देखा जाए ना तो इस वर्ल्ड कप में तो बाई कंटीनी उरन देखनी को मिल करके जाते हैं पीछले यहां पर से पीछला जो मैस गया हम सभी लोग को पता ने कि पाकिस्तान से मुकाब्ला हुआ था उसमें क्याने की वाई फ्लॉफ गया थे तो किलियर लिए कि पाकिस्तान के गयांस कुछ खास नहीं करें तो आप अपने टीम में चाहते हो न लेना त कुछ खास प्रफिमेंस नहीं करते हैं तो आप चाहतो पिक करना तो पिक करके जा सकते हो वह इसे वह सब्सक्रा लोग कैप्टन और वाइस कप्टन भी बना करके जा रहें फिर यहां पर से बात कर दें एस साकिल का साजा एडिशन पॉर्म एकतिस अर्सट पच्छतर फिर ह्यां पर से देखो यदि हैं पर से कोई वीं पाकिस्तान पाले बैटिंग he लेकिन चांसें काफी ज्यादा रहे गा कि पाकिस्तान सब्सक्रा पहले बैटेंस करता टॉप ओडर का की वह निया जाने कि चांसे रहेगा तो ऐसे ाजसे बलेबास व्यानेु quién बनाते हुए BNW पर आजाई तो BNW पर 0 Wिकेट 15 औरॉन फिर हमकुर से 0 WिकेAR निकाल है हैT subset में दो हिंदिंग में 15 और रउन बना है 0 Wिके सामने आपको विकेट कुछ खास नहीं निकाल करके जाते सादाप खान का भी जान लेते तो डियरी स्पर्ण कुछ खास नहीं एक विकेट बद्तीस रन एक विकेट छे रन जिरो विकेट ठीम एक के सामने देखते तो सदाव खोन का गॉर्लिंग यह हो या बैटिंग हो कुछ नहीं खास कर पते हैं अप तीनि उपर सब्साइट खासाथ रहेगा इंडिया के एक मैंस में चार्विकेट भी निकालते हुए इनसरा रहे लेकिन रिसन पॉर्म में एक विकेट एक विकेट वैसे वैनुपर पर पेसर्स बोलर्स को एडवांटेज रहेगा दो तीन विकेट बड़ी असानी तरीका से निकाल गिर के जाएंगे पेसर्स लेप्ला पाणते रहेंगे चलाएंगे एक मेंस में एक मेंस में एक विकेर जो सी पेसर्स इन निकालते हुए नसराया एक मेंसे किसी एक को चाहते हो VC पिक करना तो Grand League की टीम में VC पिक करके जा सकते हो अब देख लो कि मैंने अपना टीम का कॉंबिनेशन के इस परकार से बनाया हूँ सारा कुछ मुझे पता लगया कि पीछ रिपोर्ट क्या है इस पिस पर कौन सा बॉलर से इस परकार से बनाया है यह जान लूँ तो गाइस देखो VC की पर में जो पिक करके चला हूँ यहाँ पर से देखा जाई तो मुहमद रिजवान को अपने टीम में पिक क्या हूँ इस मुहमद रिजवान की चांसेज में आपको बता दू न तो इसे ड्रॉप करने की काफी ज़दा चांसेज है अब देखो चैंज करूँगा तो आपको टेली ग्राम चैनल पर बता दूँगा तो टेली ग्राम चैनल को भी जरूर जोइन कर देना तो बैटिंगेंस से आजाए बैटिंगेंस से बिराड कोली पिक किया हूँ इसमें जो भी चेंज करता हूँ जो भी चेंजिस करता हूँ टीम फाइनल अब्डेट टेली ग्राम चानल पर देखिने को मिलता है तो इस वीडियो के बाद आप लोग से मिलते हैं कहां पर डिरेक्ली टेली ग्राम चानल परेखिए